मुंबई में जो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो द्वारा ड्रग्स को लेकर रेड गिरफ्तारी हुई है, उसका अब सीधा कनेक्शन पुणे से निकला है और पुणे के जो चिन्मय देशमुख है उनका ये कनेक्शन कैसा है ये आप अगर जान जाओगे या आपको पता चलेगा तो आप भी चौंक जाओगे। इस रेड के दौरान या गिरफ्तारी के दौरान जो एक शख्स दिखाई दे रहा है और जिसका फोटो बहुत वायरल हुआ वो है किरण गोसावी, जिसने सेल्फी निकाला था Shah Rukh Khan के बेटे आर्यन खान के साथ। अब ये फोटो वायरल होने के बाद दूसरी जो छवि है या जो दूसरा पहलू है वो सामने आया है। वो क्या पहलू है जानते हैं चिन्मय देशमुख से क्या कनेक्शन है चिन्मय और किरण गोसावी इनका। जी चिन्मय बताइए।
किरण गोसावी ने 2018 साल में मेरे को जॉब देने के बहाने मेरे से तीन लाख रुपए देके मेरे को टूरिस्ट वीज़ा पे मलेशिया को भेजा। उसके बाद मलेशिया में उसने मेरे को बहुत टॉर्चर किया। उसके आदमी उधर आते थे। उसने जॉब तो दी नहीं, लेकिन मेरे को टूरिस्ट वीज़ा ख़त्म होने से पहले इधर इंडिया में मेरे को भाग के आना पड़ा। उधर मेरे पासपोर्ट लेने का कोशिश हो गया। उसके बाद इधर आने के बाद जब हम उसके ऑफिस में पहुँचे तो वो ऑफिस में था नहीं और उसके बाद किरण गोसावी ने मेरे को जान से मार डालने की धमकियाँ दे दी क्योंकि मैंने उससे पैसे वापस मांगे। उसके बाद मैंने सीधा लोकल पुलिस स्टेशन में जाके उसके खिलाफ एफआईआर दाखिल किया और अब कल के न्यूज़ में हम जब देख रहे हैं उसके खिलाफ मुंबई और थाना में भी बहुत गुने दर्ज है।
अच्छा, ये बताइए कि जो सेल्फी फोटो वायरल हुआ है किरण गोसावी और उसने जो क्लिक किया है आर्यन खान के साथ, वो फोटो देखने के बाद आपका दिमाग ठनका कि अरे ये तो वही है?
ये क्योंकि वो जब आर्यन खान को पकड़ के लेके जा रहा था, वो जब वीडियो वायरल हुआ तभी मैंने पहचान लिया कि ये वही किरण गोसावी है, क्योंकि उसके फ़ोटो 2018 साल में मैंने खुद सबमिट किए थे लोकल पुलिस स्टेशन में। उसका आधार कार्ड वो भी मैंने लोकल पुलिस स्टेशन में सबमिट किया था।
मुझे बताइए कि इतना सारा कुछ हो गया आपके साथ, जो आपने कहा है कि आपको जॉब देने के भरोसे से या एक विश्वास दिलाकर आपको मलेशिया भेजा गया और वहाँ पे भी आपके साथ कुछ धोखाधड़ी हुई या आपको धमकाने की कोशिश हुई, लेकिन ये जो जॉब था ये कैसे आपको मिलने वाला था या किरण गोसावी के साथ आप संपर्क में पहली बार कैसे आए वो बताइए।
फेसबुक के द्वारा मैं किरण गोसावी के संपर्क में आया। उसकी ऐड देखने के बाद व्हाट्सएप पे मैंने उसको मैसेज किया था। उसके बाद उसने मेरे को फ़ोन किया कि ठीक है तुम ऑफिस मिलने आ जाओ। मैं ऑफिस में मिलने को जब गया था तब उसने मेरा जो भी है बायोडेटा वगैरह लिया। उसने उसके बाद पेमेंट की मांग की। उसने पेमेंट की मांग जो की, वो जो अकाउंट था वो किसी फीमेल का था अकाउंट और उस पे पैसे ट्रांसफ़र करने को बोला। तब भी मुझे शक आया था, लेकिन अगेन उसने हमारा विश्वास संपादन किया मीठा मीठा बोल के। उसका जिस अकाउंट में हमने ट्रांसफ़र किए थे वो अकाउंट का नाम और पैन कार्ड भी मैंने लोकल पुलिस स्टेशन में सबमिट किया था। बहुत सारे उसके खिलाफ मैंने सबूत जमा करके जब मैंने लोकल पुलिस स्टेशन में दिए, तब उसने मेरे को जान से मारने की धमकी दी।
कैसे क्या कह सकते हो? मीन्स आप जब मुंबई में गए तब जान से मारने की धमकी दी या फ़ोन कॉल किए, क्या हुआ?
मुंबई में जाने के बाद वो उसके ऑफिस में नहीं था, तब मैंने मेरे को उसके डॉक्यूमेंट्स मिले जो मैंने उसके फ़ोटो क्लिक कर किए, क्योंकि मेरे को एफआईआर दर्ज करना था। लेकिन उधर वापस पुणे आने के बाद उसके मेरे को फ़ोन कॉल्स आए, वो भी मैंने रिकॉर्डिंग सबमिट किया था। मेरे को जान से मारने की धमकी दी, मेरे पापा को जान से मारने की धमकी दी, बहुत गंदी गंदी गालियाँ दी गई मेरे को। लेकिन फिर भी मैं मेरे मत पे ठाम था कि एफआईआर दर्ज करने की, क्योंकि मेरे जैसे बहुत सारे लोग फंसे हो सकते, बहुत ये बड़ा नेटवर्क भी हो सकता है। दूसरी बात, उसने जिन जिन लोगों से पैसे दिए थे वो चार से पांच लोग मेरे संपर्क में है, मेरे कांटेक्ट में है। उनका कहना ये, वो भी डर रहे हैं, उनका कहना ये अगर पुलिस उन्हें गिरफ्तार कर ले तो हम भी हमारा जवाब दे सकते हैं इधर।
धमकी जो दी आपको और जो आप आरोप लगा रहे हो किरण गोसावी पर, तो वो धमकी उसका कोई बाका बाल टेढ़ा नहीं कर सकता, ऐसा भी आप कुछ कह रहे हैं, ऐसा भी उसने कहा है, वो क्या है?
उसने मेरे को कहा तब तुम सीएम को लाओ, पीएम को लाओ, एमएलए को लाओ, मैं सबको अंदर कर सकता हूँ। ये ऐसा वॉइस नोट मेरे को व्हाट्सएप पे भेजा गया था। वो वॉइस नोट भी मैंने पुलिस को सबमिट कर दिया था 2018 में ही।
आपको पर आपने सुना कि कैसे डायरेक्ट कनेक्शन है मुंबई में जो फिलहाल ड्रग्स का मामला चल रहा है उसका और पुणे के इस चिन्मय देशमुख का कहना यह है, उसका आरोप यह है कि नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो में जो लोग विटनेस बतौर काम कर रहे हैं या उनको बुलाया जाता है, उनमें से एक शख्स पर आरोप लगाया है चिन्मय ने कि उसने इसके साथ धोखाधड़ी की है, धोखे से उसे जॉब दिलाने के भरोसे से मलेशिया भेजा, वहां पर भी जॉब नहीं दिया, फिर जान से मारने की धमकी दी गई और अब जाकर ये केस फिर से एक बार उजागर हुआ है। उसे विश्वास है कि इस बार तो सही, तीन साल के बाद ही सही उसे न्याय मिलेगा और जिस व्यक्ति पर यह आरोप लगा रहा है उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी, ऐसी उसे उम्मीद है। कैमरामैन गोपाल हरने के साथ पंकज खेलकर, पुणे, आज तक।